अखी टीचर है थैरेना श्रेफ कोर्स फार्मा को घोची से 1 फाइस अफ्यक्टना नि उसी इसमीं इस में हम फॉर पड़ेगे प्लांटस का यह smells करेंगे जो इसमें को होती हैं कि सबसे पहले हमारे पास टो एसे है विचेस एत्रोलियम एत्रोलियम रफस्टू थो दे एसेंशल और वॉलर्टायल उए अधिस्टिंक्ट अर्मेटिक प्रॉडक्ट अप्टेंव फंप प्लाइट एसेंशल वाल हम अर्रीडी डिसकस्ट कर चुके के एसेंशल जोई होते हैं जिसके अंदर फ्रेग्रें होती है इस्टेशन ग्राइब ऑफ्रीं से जो पर फ्रीम शोता है और वोल्टायल शचाँ इसके लोग मॉल्यकुलर वेट की वज़गे वज़गे रूम तेप्रेटर पर अवपरेट हो जाता है तो रिपर्स तो असेंशल और वोलटायल और इस डिस्टिंक्ट अरोमेटिक प्लांट की सिक्रेशन होती है इसी तरह से रेजिन भी प्लांट की सिक्रेशन है जाना केमिकल नेचर होता है वो पॉंपलेक्स होता है इसमें मुल्टिपल कमपाॉंट हो सकते हैं एक माफ में कार्भोहारीड इन और प्रोटीन भी स्टेश्लिक नेचर प्लांट विछ विटलीज वह पे जो भी अंदर कॉंस्टिटिएंट प्रेजेंट होते है वो प्रेजि और ऑल्लाइल और कमबनेशन हो गे और इस पेशल से उप सम प्लांट से इंपरी उस होते हैं तो इन बल्बस बल्बस उस रहे तो तु दबल्ब में शी कैना कोई बसी स्टैम नहीं रही भी इस शीओ इन यह वो कि आगए निया कि बडनी लेकिन क्या होंगी अग्राउंट फॉप्वाइच विछू और उत्रव नीच्ट्ट इस जेए जेए हुआ जेए कि निकलती है यह बढ़ी सो ब्लबसके ओगई इसाथ अन्डर्गाउं बडर्ण बड्र फ्टें और इस तैम अव धबल प्लाइचान प्लाइच अट तो इस अपर इसके अपर इसके कवरिंग होती है उसको को टेक्स कहा जाता है तो पास फ्लावर का की ए बढ़ते है लिए खाए lub चांच का में लना वार्वाल की पा controllers तो बजल विडिटो ऐस फ्लावर को तो एक फ्लावर की कहना गोबते हैं में और पर अपर इस जो कही है कभी आपने पीज पॉर्म में, कभी आपने देखा हphone के लाइम की ओम में तो और रहीट हूं और फम और oकिहान में एक यॹ अपनीकल में प्लावर्ट प्रावर्ण हवीज प्लावर्ड कम यह भीत प्लावर कम पाविछ जुस्छ फैकर सिहएं की फ्लाइम folium refers to the leaves of the plant usually the middle leaves of the plants are collected folium हमारे पास क्या होते हैं जो plant के middle leaves होते हैं जो stem के बीच में present होते हैं वो क्या कहलाते हैं folium कहलाते हैं fructus fructus as the name indicate refers to the fruit the ripened ovary of the flower bearing seed यह definition किसकी है fruit की fruit क्या होते हैं ripe and ovary होती है of the flower bearing seeds seeds की ovaries जो होती है यह राइप हो जाती है तो किसमें होती है fruit की शिकल में आती है और इसको fructus को berries के लिए भी यूज़ कि यूज़ किया जाता है क्यूंकि बैरी भी नॉर्मली fruits की considered होती है plant का in pharma cognoscis fructus is not always synonyms with the botanical definition इसके different meaning निकलते हैं लेकिन यहां पर हम इसको देखेंगे कि fructus जो है इसमें कौन-कौन से पाट्स होते हैं इंक्रूट फ्लावर लीव और स्टेम अव दाप्लांट और जो भी पार्ट हमारे पास में है अबब दे ग्राउन है वह सारे जो होंगी हर्भा कहलाते हैं लिंगम लिंगम रेफर्स तो दवोट और सेकेंडी थिकनिंग अव देस्ट उप पास किलाईगी नेक्स हमारे पास घखेंडि y Schweiz और स्कौिज हो ऐ म्यदोब प्र According फर्सेर टूंप ठरीव टे क्निवकित प्रेश्म फिकस्साइ ओपस्ट इसंटियब कर द्कूए वह सब्सक्राइट और घूतरों खेंश्दी पेस्ट उम अलो फब्र gelsन ही जकित सब् प्लस ग्लिस्ट्रॉल मॉइटी से बनेवे होते हैं इनका मॉलेकुलर वेट बहुत हाई होता है जो नॉर्मली गरमें वेवापरेटे नहीं होते हैं तो यह उस्ति आप देखे होते हैं तो इस नॉर्म टेपरेटर पर प्लांट के सीट्स से अप्टें की जाती है और यह उसे करी देखे स्टिकां वाभड़ मॉँटान आर दो तरीका मैटाी की को प्राका मट अंजाज ही है दो ऐसे को प्रेस किहा जाता है तो ऑपे तो उसके अंदर से आपको चीज अप्टेन हो गई ओलियम ऑप्टेन हो गया जो के फिक्स ओल की पिपेशन होती है धैन हमारे पास next term है परी कार्पियम परी कार्पियम यू रफिर्ट शुड़ा प्रुड उपर का चिल का उता है उसको क्या कहते है इन परी कार्पियम कहते है पील या फिर या पिर रिंड फुरूट कर चिलका होता है वह पेरी कारिपीम कहलाता है in terminology नेक्स्ट हमारे पास्टमानोगी है पारोलियम पारोलियम रेफर्स टुदे तार फ्रम डाये डिस्टिल प्लांट मटियल यह एक थिक माटीरियल होता है और यह डिस्टिलेशन प्रॉसे से अप्ते इसके डिफेर्ट परपस होते हैं यह एजाएक्सीपियन भी यूज़ और तार बिसिकली एक थिक प्रिपेशन होती है जो के उप्ते होती है ब्राय डिस्टिलेशन से प्लांट की ठीक है तो पारोलियम डिस इस पारोलियम नेक्स्ट रेडिक्स रेडिक्स रेफर्स तू दा रूट ऑफ दा प्लांट दो रेडिक्स सम्टैम्स अनॉलियम स्विल रा लेकिन पुछ ऐसी जगों पर इस रेडिक्स को कुछ ऑथर्स ने राइजोम के तौर पर भी यूज किया है। सभी सम्हों राइजोम का राइजोम का क्या है। युद का बीटों ऐतना है। and the plant is secreted by the plant. प्लान्ट के स्टेम्पे अगर आपने देखा उगा। तो दूसा तरीका यह उता है कि आपको डिस्टिलेशन से इप्टेम करदें बल्साम की सप्टिलेशन थी जिसमें वलेटायल आपको रजो जाएगा। यह ब्लांट पुछ से क्रीट करता है और दूसरे मैथड में आप क्या करते हैं बलसाम को डिस्टिल करते हैं और से वोलिटायल को सिपरेट करते हैं और रेजिन को अप्टेन करते हैं नेक्स्ट टम राइजोमा राइजोम और क्रीपिंग होरिजेंटल स्टेम तो राइजोम जो होती हैं बैसिकली क्या होती है राइजोमा को राइजोम भी कहते हैं और यह क्रीपिंग क्रीपिंग्स वह मटीरिल होते हैं जो जमीन के ओपर लेडाउन होते हैं यह जमीन की सर्फ यह स्टेम करती हैं। यह स्टेम पर्माइब केहा है कि अधरी नियुक्त भीजोर्डन के साथ होते हैं रहते हैं। जानाज़ स्टेम चाहिए का एंपड़ी Killer साथ होती है। अरियो जो बैसिकली क्या होते हैं और अंदर साइट पे इसकी क्या चीज़ प्रेजन भोती है इसी से रूट आइस होती है नें सीमन हैं सीमन रफर्स फु दे सीट ऑफ दा प्लांट यूजली रिमूव फ्रम दा फ्रूट और मे और मेलोड कंटें दे सीट को सी मन प्रमनिलोजी सम्टम सीट नि यूज ओ टीहां अगर सीट फूट के अंदर णंक्लोज्ड तो इसके बाद उसको रिमूब कर लिया जाए और इसके नदर जर इट में सीट कोड़ और सीट कोड़ बेसिकली का होति है सिट की एक कवरिंग होती है सम्टम सी प्रेजंट के अंदर प्रेजंट इसको इसको आजाएगा सीमिन का जाएगा so this is the few botanical terminologies and we will discuss next botanical terminologies when it come into our courses as well so this is the plant part terms which we have studied in the next lecture we will cover next terminologies according to the categories we have defined in the first lecture thank you so much